परिस्थीतियों को दोस्थ देना बंद करो कुछ लोग हमेशा परिस्थीतियों को ही दोस्थ देते हैं यह motivational story ऐसी है जिसको सुनकर आपकी आखें खुल सकती है इस कहानी को जल्टी से जल्दी सुन करते हैं काफी समय पहले की बात है दोस्तो एक आदमी रेगिस्तान में फस गया था वो मन ही मन अपने आपको बोल रहा था कि यह कितनी अच्छी और सुन्दर जगह है अगर यहाँ पर पानी होता तो यहाँ पर कितने अच्छे अच्छे पेड़ उग रहे होते और यहाँ पर कितने लोग घूमने भी आते मतलब प्रकृति को वह ब्लेम कर रहा था कि यह होता तो वह होता और वह होता तो सायद ऐसा होता प्रंतु उपर वाला देख रहा था अब उस इंसान ने सोचा यहाँ पर पानी दिख नहीं रहा है उसको थोड़ी देर आगे जाने के बाद उसको एक कुवा दिखाई दिया जो की पानी से लभा लभ भरा हुआ था काफी देर तक विचार विमर्स करता रहा फिर बाद में उसको वहाँ पर एक रसी और बाल्टी दिखाई दी इसके बाद कहीं से एक परची उड़कर आती है जिस परची में लिखा होता है कि तुमने कहा था यहाँ पर पानी का कोई सुरूत नहीं है अब तुम्हारे पास पानी का सुरूत भी है अगर तुम चाते हो तो यहाँ प परिस्थितियों को दोस्त देना चाहते हो तो कोई दिक्कत नहीं लेकिन आप परिस्थितियों को दोस्त देते हो कि अगर यहाँ पर ऐसा हो और आपको वह सोर्सेस मिल जाए तो क्या परिस्थिती को बदल सकते हो इस कहानी में तो यहीं लगता है कि कुछ लोग सिर्फ पर परिस्तियां बदले और आपको अगर उसके लिए उप्यूंत साधन मिल जाए तो आप अपना एक परसेंट योगदान तुभे ही सकते हैं और मुझे पूरा भरूसा है कि अगर आपके साथ ऐसी कोई घटना घटित होती है आप अपना योगदान जरूर देंगे यह कहानी आपको अच्छी लगी हो तो किरप्या मेरे चैनल को लाइक एंड सस्क्राइब कर दें जय हिन